हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ important interview question and answers for mechanical fitter. यदि आप Mechanical Fitter हैं या फिर फोरमैन हैं या Mechanical Engineer हैं तो भी इस वीडियो को आप देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
930
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the full form of PCD. देखिए, इस वर्ड, इस वर्ड को आपने काफ़ी बार सुना होगा, पीसीडी है ना। पीसीडी निकालना है आपको, बहुत सारी मार्किंग करने से पहले पीसीडी निकालना पड़ता है। तो आखिर ये पीसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पीसीडी का फुल फॉर्म होता है पिच सर्कल डायमीटर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by PCD, यानी कि पीसीडी से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। आप पीसीडी से क्या समझते हैं, आपको एक्सप्लेन करना है कि आखिर पीसीडी क्या होता है, यानी कि पिच सर्कल डायमीटर क्या होता है। पिच सर्कल डायमीटर वह डायमीटर होता है जो हर एक बोल्ट के होल से होकर के गुजरता है। जैसा कि आप इमेज में यहाँ पर देख सकते हैं, ये एक फ्लैंज है और इसमें होल कटी हुई है, है ना, होल कटी हुई है और इन्हीं होल से होकर जो सर्कल गुजरेगी उसे ही पिच सर्कल डायमीटर कहा जाता है। यानी कि आपको होल की अगर मार्किंग करनी है फ्लैंज में तो सबसे पहले आप पिच सर्कल डायमीटर की ही मार्किंग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, for pipe fittings tightening and loosening which tool is used. यानी कि आपसे ये पूछा गया है कि पाइप की फिटिंग करने के लिए, उसे टाइट करने के लिए या लूज करने के लिए कौन से टूल का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर है पाइप रिंच। पाइप रिंचेस का इस्तेमाल किया जाता है पाइप की फिटिंग्स के लिए, टाइटनिंग और लूजनिंग के लिए। पाइप रिंच कुछ इस तरह से दिखते हैं जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। इसमें दो जॉ होती है जिसमें से एक जॉ फिक्स होती है जबकि दूसरी जॉ को आप एडजस्ट करके इसका साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, for finishing of drill hole which tool is used. यानी कि जो होल ड्रिल किया जाता है किसी भी वर्क पीस पे, है ना, तो उसको फिनिशिंग कैसे की जाती है, यानी कि उसके फिनिशिंग के लिए कौन से टूल का इस्तेमाल किया जाता है ये आपको बताना है। तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है रीमर का। ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये है रीमर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which number spanner is used for 12 M M bolt, यानी कि 12 एम एम के जो बोल्ट है उसके लिए कौन से नंबर का स्पैनर यानी कि पाना लगता है? तो उसके लिए 19 यानी कि 19 नंबर का पाना लगता है। नेक्स्ट है आपका, which इस number spanner is used for 10 M M bolt, यानी कि 10 एम एम के बोल्ट के लिए कौन से नंबर का स्पैनर यानी कि पाना का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका आंसर है 17। 17 नंबर का जो स्पैनर है उसका इस्तेमाल किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी इसी से ही रिलेटेड है, which number spanner is used for 16 M M bolt, तो 16 एम एम के बोल्ट के लिए कौन से नंबर का स्पैनर का इस्तेमाल किया जाता है? तो 24 नंबर के स्पैनर यानी कि 24 नंबर के पाना का इस्तेमाल किया जाता है 16 एम एम के बोल्ट के लिए। इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा 12 और 16 एम एम के बोल्ट का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बाकी के बोल्ट्स के स्पैनर साइज भी आपको पता होने चाहिए। तो ये चार्ट आप यहाँ से देख सकते हैं और इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you mean by least count, यानी कि आप लीस्ट काउंट से क्या समझते हैं। ये वर्ड आपने काफ़ी बार सुना होगा, लीस्ट काउंट, तो इसका मतलब क्या होता है? The smallest value that can be measured by a measuring instrument is called its least count, यानी कि किसी भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से जो सबसे छोटी वैल्यू मेजर की जा सकती है उसे ही उस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट कहा जाता है। इसलिए अलग-अलग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के अलग-अलग लीस्ट काउंट होते हैं और ये भी आपको याद होने चाहिए अगर आप इंटरव्यू में जा रहे हैं तो। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं हम लीस्ट काउंट से। तो सबसे पहला क्वेश्चन है इसमें का कि वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट कितना होता है, what is the least count of vernier caliper. तो इसका आंसर है the least count of vernier caliper is 0.02 mm, या फिर इसे वन बाय फिफ्टी भी कहा जाता है। यानी कि वर्नियर कैलिपर से एक एम एम के पचासवें हिस्से तक को मेजर किया जा सकता है, इतनी छोटी वैल्यू को मेजर किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the least count of micrometer, यानी कि माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना होता है। तो इसका आंसर है 0.01 एम एम। इसे आप वन बाय हंड्रेड भी कह सकते हैं, यानी कि जो माइक्रोमीटर होता है वो एक एम एम के सौवें भाग को तक भी मेजर कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the least count of dial gauge. तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं ये डायल गेज है, आपको ये बताना है इसका लीस्ट काउंट कितना होता है। तो डायल गेज का लीस्ट काउंट जो है वो होता है 0.01 एम एम, यानी कि एक बटा सौ। ये भी एक एम एम के सौवें भाग तक को मेजर कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the least count of steel rule, यानी कि जो आपका स्केल होता है, स्टील का स्केल होता है जिसका यूज किया जाता है, उसका लीस्ट काउंट कितना होता है आपको ये बताना है।
तो उसका जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है 0.5 mm, यानी कि उसमें सबसे छोटी वैल्यू जो है वो 0.5 mm आप मेज़र कर सकते हैं, यानी कि आधा mm। तो देखिए होता क्या है, कई बार कंफ्यूज करने के लिए इस क्वेश्चन को पूछा जाता है, क्योंकि आप ये सब तो तैयारी करके जाते ही हैं कि वर्नियर का लीस्ट काउंट कितना है, माइक्रोमीटर का कितना है, डायल गेज का कितना है, है ना। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ दिया जाता है what is the least count of steel rule, या फिर, है ना, और आप कंफ्यूज हो जाते हैं इस वर्ड्स को सुनकर। तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है और कॉन्फिडेंस के साथ इंटरव्यू देना है। तो अगर आप इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट ऑफ लक। ऐसे ही और भी बहुत सारे वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं, आप चैनल के प्लेलिस्ट पर जा कर के mechanical fitter and engineer interview question and answers में जा कर के बहुत सारे ऐसे वीडियोस जो है वो देख सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।